आज हम बनाने जा रहे हैं कैफे स्टाइल cappuccino. एकदम फ्रॉथी, एकदम क्रीमी ये बनकर तैयार होगी। एग्जैक्टली वैसी ही बनेगी जैसे आप कैफ़े में पिया करते हैं। तो चलिए फिर फटाफट से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए या तो एक बोल ले लीजिए या फिर आप कोई एक मग ले लीजिए coffee को बीट करने के लिए। जो भी आपके लिए कंफर्टेबल हो आप वो लीजिए। ये बोल मेरे लिए कंफर्टेबल है इसलिए मैंने ये लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच coffee पाउडर, दो बड़े चम्मच हैं ये, दो चम्मच हमने इसमें डाल दिए हैं। जितनी आपने इसमें coffee डाली है उससे डबल आपको चीनी डालनी है, यानी चार चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। वैसे आप चीनी एक चम्मच कम भी कर सकते हैं या जितना आपको मीठा पसंद है उस हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन ये जो मेजरमेंट है ये एकदम परफेक्ट है। साथ ही दो चम्मच पानी डालेंगे, यानी जितनी coffee ली है उतना ही हम पानी भी डालेंगे। अब बस हमें थोड़ी सी मेहनत करनी है, क्योंकि हम इसे बिना machine के बना रहे हैं तो हमें इसे बीट करना है, यानी कि लगातार हमें इस तरीके से इसे फेंटते रहना है। आठ से दस मिनट में ये एकदम क्रीमी बन जाएगी। आप देखेंगे धीरे धीरे करके इसका जो कलर है वो चेंज होता जाएगा। ये देखिए इसका जो कलर है वो हल्का होता जाएगा। हाथ थक जाए तो इस तरीके से कर लीजिए, मग से कर रहे हैं तो मग का हैंडल बढ़िया से पकड़ के अच्छे से इसे घुमाते रहिए। धीरे धीरे करके ये देखिए कलर इसका कितना लाइट हो गया है, लेकिन अभी हमें इसे थोड़ा सा और फेंटना है। लगभग आठ से दस मिनट में ये देखिए ये ऐसे क्रीमी हो जाती है, कलर इसका काफ़ी लाइट हो जाता है। और ये देखिए इसको मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार, जो सॉफ्ट पीक्स बन रहे हैं ना, ये देखिए एकदम Cream की तरह इसके ऐसे सॉफ्ट पीक्स बनने लग जाते हैं। तो बस इस टाइम पर हमारी जो coffee मिक्सचर है वो बनकर तैयार है। अब बस ले लीजिए कोई सर्विंग कप जिसमें भी आप इस coffee को सर्व करना चाहते हैं और उसमें दो चम्मच इस coffee मिक्सचर के डाल दीजिए। एक कप के लिए दो चम्मच बहुत होते हैं। और अब दूध को गर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दूध ले लिया है। हाई फ्लेम पर विस्कर से ऐसे विस्क करते रहिए ताकि इसमें मलाई ना जमे, लेकिन हाँ अच्छी झाग बन जाए। तो हाई फ्लेम पर दूध को उबालिए, दो तीन मिनट में ही हाई फ्लेम पर दूध उबल जाएगा। जैसे ही उबल जाए फ्लेम को बंद कर दीजिए और इस दूध को, गर्मा गर्म दूध को हम डाल देंगे सेम कप में जिसमें हमने coffee का मिक्सचर डाला है। और आप देख सकते हैं कि दूध डालते ही कितनी बढ़िया झाग बन गई है। अब बहुत ही हल्के हल्के हाथों से हम इसे इस तरीके से मिक्स करेंगे। जैसे ही आप इसे मिक्स करते रहेंगे झाग और बढ़ता जाएगा। तो ये देखिए कितनी क्रीमी लग रही है ये अभी से ही। और थोड़ा सा और coffee मिक्सचर लगभग आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे और ऊपर ही ऊपर हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से हम इसे मिक्स करेंगे। इससे ये और भी क्रीमी बनकर तैयार होती है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा coffee पाउडर भी डाला है, ये दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अब जिस तरीके से आपने ये cappuccino बनाया है उसी तरीके से आप कोल्ड coffee भी बना सकते हैं। बस ठंडे दूध को और इस मिक्सचर को मिक्सी में डालकर एक बार घुमा दीजिए तो कोल्ड कॉफ़ी तैयार हो जाएगी। मिक्सचर अगर बच जाए तो उसे फ्रिज में रख दीजिए, आराम से एक हफ़्ते तक चल जाएगा। कैसी लगी है recipe?